साफधान होकर खड़े रहना है तो रहिए वरना अपने दफ्तर चले जाईए ये कहते नजर आए बिजेपी के मंतरी राज्यवर्दन सिंग राठोर मंतरी ने शिप्रपत थाने में एसीपी संजेश्यर्मा को ये का जिसके बाद सवाल ये खड़ा होता है कि क्या फुलिस सिर पहले आपको बताते हैं कि आखिर मंतरी राटों ने एसीपी संजेश्यर्मा से बाद क्यों कही और इसकी पीछे वजहा किया थी 11 अगस्त को शिप्रपत थाना पुलीस ने हुकबार पर कारवाई की थी इस दोरान एक आर्मी के जवान को हिरासत में लिया था किरासत में लिये गई जवान की जमानत के लिए जम्मू कश्मीर में तेना सेना के जवान अर्विन सिंग शिप्रपत थाना कहुचे इस दोरान उनके साथ मारपीट की गई जवान कारी के मुताबिक साथ ही सेनिक को ये भी कहा गया कि राजेस्थान पुलीस आर्मी की बाप हुए जिसी बात पीडी जवान अर्विन सिंग ने एक वीडियो जारी किया वीडियो में वो बोले मेरा दोस्त राजवीर शेखावत 11 अगस्त और रात में अपने दोस्तों के साथ पार्टी करने गया था वाइन कलब में पुलीस की रेट के दोरान उसे पकल लिया गया और शिप्रपत थाने लाया गया जानकारी मिलने पर में ठाने गया और एक परिचित से ठानादिकारी की बात करवा था हूँ द्रफटारी का कारण पूछने पर मेरे साथ बचसुलुकी की गई इसके बाद निर्वस्त्र करके विमान रूम में ले जवाकर पिटाई की गई लेकिन 11 अगस की राज जवान अर्विन सिंग और थानादिकारी के बीच क्या बात हुई ये सिर्फ वो थानादिकारी और अर्विन सिंग ही जानते हैं लेकिन इसके बाद जब 12 अगस को मंतिरी राज्य वर्दन सिंग राठो और जेपूर के शिप्रफताना पहुंचे थे और उस दोरान जो कुछ भी हुआ और उन्होंने जो कुछ संजे शर्मा को बोला उसका वीडियो खूब वायरल हो रहा है मंतिरी थाने में संजे जी मैं आप से बात कर रहहूं मैं ये धेरे से से बेटा हूँ जब आपसे बात की जाया तो बात करें नहीं तो साफधान में रहें अपने बेसिक मेनर्स भी आपने नहीं सीखा या वर्दी का कोई अलग रोप हो गया है यह कोई दादा गिरी चल रही है देखिए वो वीडियों कि पुलिस अधिकारी को सब के सामने बेज़ज़त कर रहे हैं पुलिस के लिए कहा जो आता है कि जब कोई एक पुलिस करमच्वारी भी अगर गली के कोने पर खड़ा हो तो जनता सुकून के नीन सोती है लेकिन मंत्री जी ने तो पुलिस को ही मीडिया को गुला वीडियो वारल करा कर दुनिया के सामने विज़ज़त किया राटोर यहीं नहीं रुके ठान यह सेनक, जो शर्विंग सोलजर है कश्मीर के अंदर जो सर्विस कर रहा है वो यहां जैपूर में किसी कारण आता है तो उसको पगड़के एक सर्विंग सोलजर को पगड़के पुलीस के कुछ कर्मियों निर्वस्त्र करके उसको डंडों से खुब पिटाई करी उसकी और पिर निर्वस्त करके लोगों के बीच में बिठाकर कुछ पुलीस कर में उससे दोराते हैं कि पुलीस भारतिय सेना की बाप है यह अत्यांत दुख की बात है और यह घिनोनी मानसिक्ता दिखाता है उन दो तीन व्यक्तियों की जिनोंने कारवाई करी है यह बताते चले कि यह वही राजेवर्दन सिंन्ग रातोर है जिनका अपने ही विधानसवा शेत्र जोड़वारा में जनता वरोध कर रही है बारिश की वजह हैं से इनके श्येतर के इतने बुरे हाला आते में पेर तक नहीं रख रहे हैं ऐसे तमाम और खबरों के लिए पिरे देना ग्रिविश कुले.